देखिए, ये मेरा सवा दो मीटर कपड़ा है। इसमें से मैं आपको balloon Salwar बना काटने का तरीका बताती हूँ। देखिए, सबसे पहले हमें करना क्या है, हमें इसमें से बेल्ट निकालनी है। हमें अपनी बेल्ट आठ इंच सिल के तैयार रखनी है, तो इसलिए हम दो इंच इसमें एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे और हम दस इंच की बेल्ट निकालेंगे इसमें से। और टोटल Salwar की लंबाई चालीस इंच तैयार करनी है। पहले हम दस इंच की बेल्ट निकाल लेते हैं। इसमें लंबाई में दो इंच एक्स्ट्रा कपड़ा लेंगे और हमारी बेल्ट हम डबल में चौबीस इंच रखनी है। वैसे टोटल लंबाई, सॉरी, इसकी चौड़ाई अड़तालीस है, तो उसका आधा चौबीस रखना है हमें। ये हमारी बेल्ट की चौड़ाई ये इक्कीस है, इसमें तीन और हम अलग से कपड़ा जोड़ लेंगे, चौबीस हमें बेल्ट रखनी है। इसके बाद हमने इस कपड़े को लेंथ में पहले फोल्ड किया है एक बार, फिर ऐसे फोल्ड कर लिया है, दोबारा डबल फोल्ड कर लिया है। ये इसकी लंबाई लेनी है और लंबाई हम ये बंद साइड की तरफ लेंगे, इधर की साइड हमारी बंद है तो हम तेरह लेंगे। आठ हमारी बेल्ट और एक इंच हम इसमें भी प्लस करेंगे, बारह और आठ बीस हो गए और हमने ये तेरह लिया है। तो ऊपर से हम ये आसन लेंगे नौ और इधर हमें ये लेना है फोर्टीन। आप ये हम कितना भी खुला ले सकते हैं क्योंकि इसमें हम घूम भरेंगे और ऐसे इसे ऐसे मिला देना है, गोलाई कर देनी है। आधा इंच हमने इसमें आसन में लिया है क्योंकि आधा इंच आसन में चला जाएगा, एट रह जाए, आठ रह जाएगा और दस इंच की जो हमने बेल्ट ली थी वो सिल के आठ इंच तैयार होगी, तो आठ और आठ सोलह इंच हमारा ये आसन हो गया। और ये हमारे दो पार्ट हैं जो हम अलग से हम कली बनाते हैं Salwar में और पार्ट अलग से काटते हैं। इसमें हमें अलग से कली नहीं निकालनी। इसी तरह से हमें ये पार्ट है हमारे तेरह इंच हमने इसकी लंबाई रखी है। टोटल घुटने तक इसकी लेंथ बीस इंच सिल के तैयार रखनी है हमें।
ये इस तरह से ये पार्ट ही समझो आप। और हम ये हमारे इस तरह आएँगे। ये बहुत इजी तरीका है balloon Salwar की कटिंग करने का। देखिए ये इस प्रकार से आने हैं। और जो हमारा वो एक्स्ट्रा कपड़ा है उनके यहाँ पे हम घूम भरे जाएँगे। और इसके बाद हमें जो ये कपड़ा है हमारा, ये फोल्ड है एक बार। देखिए ये फोल्ड है, ये जितना भी कपड़ा बचता है, इसके बाद हमें इसको ऐसे तिरछा फोल्ड कर लेना है। और तिरछा फोल्ड करने के बाद या तो हम वो नाप लें कि हमारे घुटने की चौड़ाई ले लें, वो कितनी है। और सबसे पहले हमें अपनी मोहरी रखनी है, जहाँ तक ये मोहरी आती है। हमें छः बारह मोहरी है तो उसका आधा हमें छः इंच लेना है और डेढ़ इंच हम इसमें एक्स्ट्रा लेंगे। और इसके बाद हमारा जितना भी कपड़ा हमें रखना है, जितने हमें इसमें घूम रखने हैं, वैसे तो हमें बीस इंच रखने थे, पर हम इसमें घूम भी आएँगे। एक तरह की जैसे चूड़ीदार पाजामी होती है, उस तरह से हमें ये छः छः साढ़े छः इंच पर इस तरह हमें इसमें टोटल ही निशान लगा लेने हैं, क्योंकि इसमें पूरी में ही घूम आएँगे। इसके बाद ये हमें यहाँ से आठ इंच लेनी है और इस तरह इसे मिला देना है। आप घुटने को नाप कर भी ले सकते हैं। चौड़ाई इसकी एट हो, आठ आए या नौ आए, उस अनुसार ले लें और ये मोहरी नाप के लें, जितनी भी मोहरी हो। बहुत ही आसान तरीका है ये balloon Salwar की कटिंग करने का। और मैं आपको अगली वीडियो में इसकी स्टिचिंग बताऊंगी किस प्रकार से इसकी स्टिचिंग की जाती है। देखिए ये वो पार्ट हैं जिनकी चूड़ी, जैसे कि पाजामी में चूड़ी भरी जाती है, ये इस तरह से आने हैं। ये दो पर्दे हैं और इसके बाद हमें इस पहले वाले पार्ट को लेना है और इसमें ऊपर इस तरह से हम घूम भरेंगे। जब मैं आपको इसकी स्टिचिंग करना बताऊंगी तब बताऊंगी किस प्रकार से हम इसकी स्टिचिंग करेंगे। और ये हिस्सा यहाँ ज़रूर जाएगा और ऊपर एट इंच की बेल्ट लगेगी। देखिए इस प्रकार से। और ऊपर इसकी बेल्ट भी लगनी है अभी।
देखिए, ये हमारी वैलून वैलून Salwar की कटिंग है। यदि आपको मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.